नमस्कार, स्वागत है आपका local News 24 में। रोहतास जिले से विभिन्न प्रखंडों से local News 24 के लिए रिपोर्टरों की रिपोर्ट।
जिले के Dehari के नगर परिषद में पिछले दिनों हुई बैटरी चोरी के मामले को नगर परिषद लिपापोती करने में लगा है। इसे लेकर मुख्य पार्षद ने नाराजगी जाहिर की है। वहीं इस मामले को लेकर अब तक पुलिस भी ना तो कर्मियों से पूछताछ की है और न ही इस मामले पर संज्ञान लिया है। इससे साफ जाहिर होता है कि बैटरी चोरी के मामले को लेकर नगर परिषद लिपापोती करने पर लगा है। रोहतास जिले के नोखा बाजार में काली मंदिर के पास नोखा पुलिस के द्वारा मास्क चेकिंग अभियान चलाया गया।
जिले के नोखा प्रखंड के मुख्य बाजार में नगर पंच जिले के नोखा प्रखंड के मुख्य।
इस दौरान नोखा थानाध्यक्ष नरोत्तम चंद्र, सीओ नरेश पासवान के अलावा कई पुलिसकर्मी भी शामिल थे। वहीं चेकिंग के दौरान बिना मास्क लगाए हुए लोगों से जुर्माना भी वसूला गया। रोहतास जिला के कोचस थाना के अंतर्गत कपसिया गांव में जमीनी विवाद को लेकर जमकर मारपीट हुआ। इस दौरान दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं घटना के बारे में बताया जा रहा है कि बुजुर्ग ननकू शाह और उपेंद्र शाह के बीच मारपीट हुई। इस घटना के बाद थाने में लिखित शिकायत दी गई है। Dehari नगर परिषद के करना में बरसात आते ही खुलने लगती है। नगर परिषद शहर के लिए कितना स्वच्छता का काम किया है, इसका अंदाजा सड़क पर लगे बारिश के पानी के जल जमाव को देखकर ही आप लगा सकते हैं। नगर परिषद की कथनी और करनी में काफी फर्क है। नगर परिषद की लापरवाही के कारण ही आम लोगों को जीना हराम हो गया है। रोहतास जिले के नोखा बाजार में काली मंदिर के पास नोखा पुलिस के द्वारा मास्क चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान नोखा थानाध्यक्ष नरोत्तम चंद्र, सीओ नरेश पासवान के अलावा कई पुलिसकर्मी भी शामिल थे। वहीं चेकिंग के दौरान बिना मास्क लगाए हुए लोगों से जुर्माना भी वसूला गया। रोहतास जिले के नोखा बाजार में काली मंदिर के पास नोखा पुलिस के द्वारा मास्क चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान नोखा थानाध्यक्ष नरोत्तम चंद्र, सीओ नरेश पासवान के अलावा कई पुलिसकर्मी भी शामिल थे। वहीं चेकिंग के दौरान बिना मास्क लगाए हुए लोगों से जुर्माना भी वसूला गया।
रोहतास जिले के नोखा थाना क्षेत्र के अंतर्गत नावाडी गांव में तालाब से आठ वर्षीय छात्र का शव मिलने से इलाके में सनसनी मच गया है। घटना के बाद परिजनों ने थाने में हत्या करने की प्राथमिकी दर्ज कराई है। मृतक राहुल के पिता धनंजय शर्मा ने अज्ञात लोगों पर प्राथमिकी दर्ज कराई है। sasaram में मौजूद सेंट पॉल स्कूल ने अपना निजी मोबाइल ऐप लॉन्च कर दिया है। इसके माध्यम से सभी स्कूल में पढ़ने वाले छात्र एवं उनके अभिभावकों को हर तरह की जानकारियां उपलब्ध कराई जाएगी। गौरतलब है कि सीबीएसई के द्वारा संचालित इस स्कूल में ऐप के माध्यम से हर तरह की गतिविधियों पर छात्र एवं उनके अभिभावक नजर रख सकेंगे।
वर्षों से नहीं बना पाया तिलौथू उत्तरपट्टी का पथ। Tilouthu Uttarpatti via N H two C पथ को जोड़ने वाली बाईपास सड़क वर्षों से नहीं बना। इस पथ पर स्थिति है कि बरसात तो दूर, अप्रैल में भी लोगों का चलना दूभर है। विदित हो कि तिलौथू थाना चौक से उत्तरपट्टी गांव होते हुए बूढ़ा बूढ़ी मंदिर के पास एन एच टू सी पथ यह सड़क मिलती है। एक तरफ से एन एच टू सी पथ पर बाईपास है, लेकिन पथ का दुर्भाग्य है कि आज़ादी के बाद अभी तक किसी की नज़र इस पथ पर नहीं गई। चुनाव आते जनप्रतिनिधि पथ बनाने का ग्रामीणों को वादा करते हैं, लेकिन इस बार तिलौथू उत्तरपट्टी के ग्रामीणों ने रोड नहीं तो वोट नहीं का मन बनाया है।
sasaram में मौजूद मंडल कारा में नए काराधीक्षक राकेश कुमार ने पदभार ग्रहण कर लिया। इससे पहले मंडल कारा में तैनात काराधीक्षक संजीव कुमार ने अपना पदभार राकेश कुमार को सौंपा। गौरतलब है कि राकेश कुमार सीवान मंडल कारा में पदस्थापित थे, जबकि संजीव कुमार सीवान मंडल कारा के नए काराधीक्षक बनेंगे। रोहतास जिले में किसानों के लिए भारी मात्रा में खाद की खेप जिले में पहुंच रही है। वहीं इस संबंध में जिला कृषि पदाधिकारी ने कहा कि खरीफ की फसल के लिए किसानों की खाद की कमी नहीं होगी, उन्हें भरपूर मात्रा में खाद उपलब्ध कराया जा रहा है। अगर कोई खाद की कालाबाजारी करने पर पकड़ा गया तो उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
रवि पासवान का हुआ बंजारी सर्किट हाउस में भव्य स्वागत। भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य बनने के बाद क्षेत्र में पहुंचे रवि पासवान ने ग्रामीणों के बीच घूमकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संदेश पत्रों का वितरण किया। प्रदेश कार्य समिति सदस्य बनने पर रवि पासवान को भाजपा कार्यकर्ताओं ने बंजारी सर्किट हाउस में भव्य स्वागत किया। श्री पासवान को माला पहनाकर और अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। रवि पासवान ने बकनौरा, समौता, अकबरपुर, बंजारी, खोजरी आदि पंचायतों में जनता से मिला था पत्रक वितरण किया। मौके पर भाजपा का प्रखंड अध्यक्ष विशाल देव, युवा अध्यक्ष सुधीर सिंह, रामआशीष यादव, राकेश सिंह, अशोक गुप्ता, अवकाश कुमार समेत कई भाजपा कार्यकर्ता मौजूद थे।
sasaram में डाक विभाग के द्वारा 14 से 18 जुलाई तक डाक जीवन बीमा कैंप का आयोजन कराया जाएगा। इसे लेकर जिले के हेड पोस्ट ऑफिस में सारी तैयारियां शुरू कर दी गई है। गौरतलब है कि डाक विभाग अपने सभी जीवन बीमा को लेकर ग्राहकों को जागरूक करेगा। रोहतास जिले में कक्षा एक से बारह तक सरकारी स्कूल के संचालक के लिए दो समितियां बनाई जाएगी। इसे लेकर विभाग ने कार्रवाई भी शुरू कर दी है। गौरतलब है कि कोरोना वायरस के कारण पिछले कई महीनों से सभी शैक्षणिक संस्थानों को बंद कर दिया गया है। अब ऐसे में पुनः स्कूल खोले जाने को लेकर दो समितियां बनाने का निर्णय लिया गया है। यही दो समितियां स्कूल का संचालन करेगी। sasaram में ऑल इंडिया कांग्रेस पार्टी के सदस्य मनोज कुमार सिन्हा ने कहा कि विधानसभा में करगहर और दिनारा सीट कांग्रेस को मिलेगा तभी महागठबंधन बचेगी। गौरतलब है कि आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर महागठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर अभी कोई फैसला नहीं किया गया है, लिहाजा सभी पार्टी अपने इच्छा अनुसार क्षेत्रीय सीट लेने को बेकरार है। जिले के करगहर प्रखंड के अकोड़ी गांव में इंदिरा आवास के तहत मकान बनाए गए थे। गौरतलब है कि बीते दिनों मकान गिरने से एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई थी। अब इंदिरा आवास के द्वारा बनाए गए इस मकान पर भी सवालिया निशान खड़े होने शुरू हो गए। ग्रामीणों ने बताया कि मानकों के अनुसार इंदिरा आवास का मकान नहीं बनाने से घर मलबे में तब्दील हो गया। sasaram में पर्यटन विभाग को बढ़ावा देने के लिए वेबसाइट जारी किया गया है। इस दौरान मोहनिया sasaram में पर्यटन विभाग के होटल प्रबंधक अनिल सिन्हा ने कहा कि अब देश और विदेश से आने वाले टूरिस्ट को पर्यटन विभाग के वेबसाइट पर ही होटल की जानकारी मिल जाएगी। उन्हें अब गूगल पर सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रोहतास जिला के bikaram ganj में मांस लदा ट्रक को जब्त कर लिया गया है। गौरतलब है कि पुलिस ने कार्रवाई गुप्त सूचना के आधार पर की थी। bikaram ganj थाना के थानाध्यक्ष ने बताया कि bikaram ganj के रास्ते मांस की तस्करी के लिए एक ट्रक जा रहा था, तभी सूचना मिली, जिसके बाद फौरन कार्रवाई करते हुए मांस लदे ट्रक को जब्त कर लिया गया। फिलहाल ड्राइवर से पूछताछ की जा रही है।
रोहतास जिले में एक साथ 25 नए कोरोना पॉजिटिव मिलने से हड़कंप मच गया है। गौरतलब है कि कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण पूरे जिले में लोग सहमे हुए हैं। इस दौरान अब जिले में कोरोना वायरस के पॉजिटिव मरीजों की संख्या 444 पहुंच गई है। वहीं रोहतास जिले में लॉकडाउन लगाने की भी मांग उठने लगी है। जिले के Dehari में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा स्वतः लॉकडाउन का मिला-जुला असर दिखा। इस दौरान शहर के कई दुकानें खुली रही तो कई दुकानें बंद रही। गौरतलब है कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने स्वयं लॉकडाउन का आह्वान किया था, लेकिन उसका असर व्यापक पैमाने पर नहीं पड़ा।